हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे indian Post department में अट्ठारह सौ निन्यानवे पदों के लिए वैकेंसी जारी कर दिया गया है और उसका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम फार्म है वो 10 नवंबर 2023 से चालू हो चुका है। तो चलिए हम उसके बारे में पूरा डिटेल से डिस्कस करेंगे कि किस किस पदों के लिए कौन कौन सी वैकेंसी आया है और उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, उसकी योग्यताएँ क्या है उसके बारे में। तो चलिए यहाँ पर वाइट बोर्ड में हम देखते हैं पोस्ट क्या है, किस डिपार्टमेंट द्वारा, indian Post, इंडियन जो पोस्ट है उसके द्वारा जारी किया गया डिपार्टमेंट वैकेंसी 2023। इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 10 नवंबर 2023 लास्ट डेट है, 9 दिसंबर 2023 तक है। एग्जाम आप उसमें करेक्शन का कब तक कर सकते हैं, तो 10 दिसंबर से 14 दिसंबर तक आप ऑनलाइन आवेदन जमा किए हैं उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। एग्जामिनेशन क्या है, एग्जामिनेशन नहीं होगा, इसमें क्या है, एग्जाम नहीं होगा। और मेरिट किस आधार पर बनेगा, तो मेरिट आप ऑनलाइन एप्लीकेशन जो डिटेल्स डाले रहेंगे उसी के आधार पर क्या है जो मेरिट बनेगा। कहने का मतलब ये है कि जितना जितना ज़्यादा मार्क्स रहेगा उसका क्या है सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर कितने पदों पर निकला है, तो टोटल है अट्ठारह सौ निन्यानवे। तो पोस्टल असिस्टेंट, पोस्टल असिस्टेंट है, इसका क्या है पाँच सौ अंठानवे पद है। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, इसके लिए क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन और उम्र क्या होनी चाहिए अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष। सॉर्टिंग असिस्टेंट है, इसका एक सौ तिरालीस है। इसके लिए भी क्या है ग्रेजुएशन पास होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से, अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष तक होना चाहिए। और क्या है कंप्यूटर का आपको क्या है बेसिक नॉलेज होना चाहिए। इसके लिए कोई कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा है कंप्यूटर का, लेकिन आपको क्या है बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। और क्या है इसमें आपको लोकल जो एरिया है, जैसे छत्तीसगढ़ सर्कल में निकला है तो क्या है आपको लोकल क्या है लैंग्वेज छत्तीसगढ़ का आना चाहिए, ठीक। और यह है क्या है पोस्ट, पोस्टमैन, पोस्टमैन का कितना है तो पाँच सौ पचासी पोस्ट है, ठीक। कितना है पाँच सौ पचासी पोस्ट है। मेल गार्ड का कितना है तीन पोस्ट है। और इसके लिए बारहवीं कितना दोस्तों, इसके लिए क्या है बारहवीं पास आपकी योग्यता होनी चाहिए। और ये पोस्टमैन है, इसके लिए क्या है टू व्हीलर का ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए, ठीक। इतना आपको याद रखना है, टू व्हीलर का क्या है ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए। और मल्टीटास्किंग स्टाफ क्या है दोस्तों, मल्टीटास्किंग जो स्टाफ है इसके लिए टोटल पाँच सौ सत्तर पदों पर वैकेंसी निकला है। और इसमें दसवीं पास आपकी शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए और अट्ठारह से पच्चीस वर्ष क्या है आपकी आयु होना चाहिए। साथ ही जो एससी है एसटी है उसके लिए पाँच वर्ष की क्या है पाँच वर्ष की छूट भी है। कहने का मतलब है कि जो एससी और एसटी है उसको क्या है अट्ठारह से तीस वर्ष होना चाहिए, इसमें भी तैंतीस वर्ष होना चाहिए, अट्ठारह से तैंतीस वर्ष, और इतना सभी चीज़ों के लिए आपको ठीक है। अब इसके लिए क्या है, आपको शुल्क कितना लगेगा एग्ज़ाम में, क्या है आपको कितना शुल्क लगेगा, तो इसके लिए एग्ज़ाम शुल्क अनरिजर्व, अनरिजर्व जो कैटेगरी वाले हैं उनके लिए क्या है सौ रुपये का एग्ज़ाम शुल्क लगेगा। बाकी S, S C, S T, O B C, E W S और विकलांग जितने जो अभ्यर्थी होंगे उसको क्या है फ्री होगा, उसके लिए कोई भी एग्ज़ाम फीस नहीं लगेगा। इसका PDF आप डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel से जुड़ जाइए। telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहाँ से आप इस PDF को डाउनलोड करके अच्छे से रीड कर सकते हैं और जो भी रिक्वायरमेंट मांगा है उसको भी क्या है आप पढ़ सकते हैं। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद, thank you.